स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Technical Dilshad में। इस video में आपको बताऊंगा, अगर youtube पर पोस्ट करते वक्त आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, unlock more on youtube to create post complete a quick one time verification unlock more on youtube। अब हमसे यहाँ पर बोला जा रहा है, अगर आप youtube पर कोई पोस्ट क्रिएट करना चाहते हैं, आप youtube पर कुछ पोस्ट करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर वन टाइम वेरिफिकेशन करना है और वन टाइम वेरिफिकेशन करने के लिए यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन पर टच करना है। अब यहाँ पर वेरिफिकेशन पर टच करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, वन टाइम वेरिफिकेशन नीड। अब कैसे आप youtube में वन टाइम वेरिफिकेशन करते हैं ये हम इस video में सीखने वाले हैं। जानने के लिए आपको इस video को लास्ट तक पूरा देखना है और अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो video को लाइक भी कर देना है। वन टाइम वेरिफिकेशन के आपको यहाँ पर तीन तरीके दिए गए हैं। सबसे पहला है यूज video verification, जो कि मैं आपको video में बताने वाला हूं कैसे आप यहां पर video verification कर सकते हैं। सेकंड है यहां पर use your valid ID. Valid ID आपका पासवर्ड हो सकता है, आपका आधार कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है। बस आपको यहाँ पर टच करना है और नेक्स्ट पर टच करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई पर टच करना है और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको टेक्स्ट मी पर टच करना है। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और ओटीपी डालने के बाद अपना पासवर्ड, आधार कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस कोई एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, जिसके बाद आपका youtube ऐप वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आप पोस्ट कर सकते हैं। थर्ड जो तरीका यहाँ पर दिया गया है वो है यहाँ पर build channel history. Build channel history में आपको कुछ नहीं करना होता है, बस आपको एक youtube चैनल बनाना होता है, उस पर रेगुलर video अपलोड करते रहना है। जैसे ही आप youtube चैनल बनाकर उस पर रेगुलर video अपलोड करते रहेंगे तो ऐसे में youtube आपके चैनल की ग्रोथ देखते हुए आपको खुद ही वेरीफाई कर लेता है और फिर उसके बाद आप community post कर सकते हैं। और मैं इस video में आपको दिखाने वाला हूं कैसे आप video verification कर सकते हैं। इसके लिए आप यूज़ video verification पर टच करेंगे और यहां पर नीचे नेक्स्ट पर टच करेंगे। नेक्स्ट पर टच करने के बाद आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपने पहले अपने मोबाइल से वेरीफाई नहीं किया है, अगर आपने पहले ऑलरेडी अपने मोबाइल से वेरीफाई कर लिया है तो आपके सामने इससे आगे वाला इंटरफेस आएगा जो कि मोबाइल को वेरीफाई करने के बाद आता है। मैं यहाँ पर मोबाइल से वेरीफाई कर लेता हूँ और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर आपको डालना है। मैं यहाँ पर जल्दी से अपना मोबाइल नंबर डाल लेता हूँ और मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर टेक्स्ट मी पर टच करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे गेट कोड पर टच करना है। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा, वो कोड आपको यहाँ पर डालना है। हमारे मोबाइल पर ये कोड आ चुका है और मैं यहाँ पर इस कोड को डाल लेता हूँ। हमारा जो कोड है वो वेरीफाई हो चुका है, हमारा मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर video वेरीफाई करना है। video वेरीफाई करने के लिए आपको नीचे स्क्रॉल करना है। अब आपको नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर टिक मार्क करना है और I agree पर टच करना है। I agree पर टच करने के बाद आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर टच करना है। नेक्स्ट पर टच करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले इसे कैमरे की परमिशन अलाउ करनी है और अब आपको यहाँ पर पिक्चर एंड रिकॉर्ड video की परमिशन भी अलाउ करनी है। अब आपको यहाँ पर सर ऊपर करना है और उसके बाद सर नीचे करना है और हमारा जो वीडियो वेरिफिकेशन है वो हो चुका है। वीडियो वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं close this screen to return YouTube. अब आपको यहाँ से क्लोज कर देना है और आपको अब दोबारा youtube को ओपन करना है। क्लोज करने के लिए आप यहाँ पर कट के आइकन पर टच करेंगे और यहाँ पर आप दोबारा इसे क्लोज करेंगे और अब आप यहाँ पर youtube को ओपन करने के बाद दोबारा पोस्ट करके देखेंगे। मैं यहाँ पर अब दोबारा पोस्ट करने का प्रयास करता हूँ। तो यहाँ पर हम वेरीफाई पर टच करते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं अब यहाँ पर वेरीफाई होने के लिए 24 हर्स का टाइम लगेगा। 24 हर्स के अंदर गूगल की जो टीम है वो आपके अकाउंट को वेरीफाई करेगी। उसके बाद आप अपने फ़ोन से youtube पर पोस्ट कर सकेंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली इसी तरह की इंटरेस्टिंग video में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमारी यह video देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।